अश्वमेध यज्ञ पूरा होता है। गान से सबको पता चलता है कि सीता जी वाल्मीकि ऋषि के आश्रम में है और लवकुश श्री राम के बेटे हैं। धोबी को अपनी गलती का एहसास होता है। सब सीता जी के पास जाते श्री राम सीता जी से, प्रमाण दो कि तुम शुद्ध हो। ऋषि वाल्मीकि, मैंने कभी झूठ नहीं बोला। मैंने अगर कभी बुरा दृष्टि डाली हो तो मेरे हज़ारों वर्षों की तपस्या नष्ट हो जाए। श्री राम, ठीक है, पर सीता को अपनी शुद्धता का प्रमाण देना होगा। सीता जी आगे बढ़ती हैं। सीता जी रोते हुए, हे धरती माता, अगर मैंने श्री राम के अलावा किसी और का अनुसरण ना किया हो तो मुझे अपनी शरण ले ल। अगर मैं स्वच्छ और सही हूँ तो मुझे अपनी शरण ले। मैं परीक्षा देते देते थक गई हूँ माँ, मैं अब और नहीं सह सकती हूँ, नहीं सह सकती। यह कहते ही धरती फटती है और उसमें से धरती माता प्रकट होती हैं। सीता जी धरती माता से रोते हुए, मैं परीक्षा देते देते थक गई और मुझे और नहीं होता, मुझे अपने साथ ले चलो माँ। धरती माँ, आओ पुत्री चलो हम अपने धाम चलेंगे। सीता जी धरती माँ के पास जाती हैं। धरती माँ सीता जी को अपने साथ धरती के अंदर ले जाती हैं। श्री राम क्रोध में, धरती माँ मेरी पत्नी सीता लौटा दीजिए, अन्यथा। ऋषि वशिष्ठ, ऐसा हट ना करें। श्री राम मान जाते हैं। लवकुश श्री राम के साथ ही रह जाते हैं। कई वर्ष बीत जाते हैं। तीनों रानी कौशल्या, रानी केकई, रानी सुमित्रा मृत्यु हो जाती को प्राप्त हो जाती हैं। श्री राम, भरत, लक्ष्मण और शत्रुघ्न के बेटे बड़े हो जाते हैं। श्री राम अपने और अपने भाइयों के पुत्रों को राजपाट सौंप देते हैं। श्री राम अपने दोनों बेटों पुत्रों को लव और कुश, लव कुश श्रावस्ती नगरी उत्तर कौशल और कुश को दक्षिण कौशल राजधानी कुशावती देते हैं। भरत के दो पुत्र तक्ष और पुक्ष, पुक्षकल, तक्ष को तक्षशिला देते हैं। लक्ष्मण के दोनों पुत्र अंग, अंगद और चित्रकेतु दोनों को आरुण पद और शत्रुघ्न के दोनों पुत्र सुबाहु और श्रुतसेन, सुबाहु को मथुरा और श्रुतसेन को विमिषा दे दिया। चारों भाइयों के पुत्र के पुत्रों को राजपाट सौंप के अपने कक्ष में चले जाते हैं। राम ने छोटी काशी को लक्ष्मण जी को समर्पित किया और इसका नाम रखा लक्ष्मणापुर और यह आगे चल के लखनावती के नाम से जानी गई और आगे चल के नवाबों ने इसका नाम रखा लखनऊ।
हनुमान जी अयोध्या और श्री राम की देखरेख करने के लिए आकाश में चले जाते हैं। आकाश में जाते ही उनको कालदेव अयोध्या की तरफ आते हुए मिलते हैं। हनुमान जी, रुकिए कालदेव, आप अयोध्या की तरफ नहीं जा सकते। कालदेव नहीं रुकते हैं। हनुमान जी, मेरे होते हुए आप कभी भी अयोध्या में प्रवेश नहीं कर सकते। कालदेव मन में, हनुमान के होते हुए मैं अयोध्या में प्रवेश नहीं कर पा सकता। कालदेव वापस चले जाते हैं। कालदेव अयोध्या में प्रवेश कर सके इसलिए श्री राम हनुमान जी को अपने साथ सरयू नदी के किनारे पर ले जाते हैं। श्री राम हनुमान जी से, मुझे श्री राम जी हनुमान जी से, मुझे प्रार्थना करने सरयू नदी पर जाना है, तुम भी मेरे साथ चलो। हनुमान जी, ऐसी आपके आगे प्रभु। सरयू नदी पर पहुंचते हैं। श्री राम सरयू नदी में उतरते हैं और चुप्पे से अपनी मुद्रिका मतलब अंगूठी नदी में गिरा देते हैं। मुद्रिका गिरा गिरते ही श्री राम नदी के बाहर आ जाते हैं। श्री राम के बाहर आते ही हनुमान जी उनके हाथ को देख लेते हैं। हनुमान जी, प्रभु आपकी मुद्रिका कहाँ गई? श्री राम, पता नहीं लगता है नदी में गिर गई है। हनुमान जी, प्रभु मैं आपकी मुद्रिका खोज कर लाता हूँ। हनुमान जी मुद्रिका खोजने चले जाते हैं और श्री राम अपने कक्ष में चले जाते हैं। फिर कालदेव साधु के वेश में श्री राम के पास जाते हैं। तब श्री राम के साथ लक्ष्मण भी होते हैं। कालदेव, मुझे आपसे एकांत में बात करनी है, पर मुझे आपसे वचन चाहिए कि अगर हमें कोई बात करते हुए देख ले तब आप उसको मृत्यु दंड दे, देंगे, वहाँ वो चाहे कोई भी हो। श्री राम, मैं आपको वचन देता हूँ। लक्ष्मण, तुम खुद जाकर कक्ष के द्वार पर खड़े हो जाओ। लक्ष्मण घर के बाहर जाके खड़े हो जाते हैं। कक्ष का द्वार बंद होते ही कालदेव अपने असली रूप में आते हैं। कालदेव, प्रभु आपने जो अपने इस अवतार का समय निर्धारित किया था उसमें कोई परिवर्तन तो नहीं है? श्री राम, कोई परिवर्तन नहीं है। द्वार के बाहर ऋषि दुर्वासा आ जाते हैं। ऋषि दुर्वासा लक्ष्मण से, मुझे अंदर जाने दे, मुझे राम से कुछ बात करनी है। लक्ष्मण, ऋषिवर आप अंदर नहीं जा सकते क्योंकि श्री राम का आदेश है कि किसी को भी उनके कक्ष में प्रवेश ना करने दिया जाए। ऋषि दुर्वासा क्रोध में, अंदर जाने दो अन्यथा मैं अयोध्या को उलट पलट दूंगा।
अयोध्या को दुर्वासा ऋषि के क्रोध से बचाने के लिए लक्ष्मण अपना मृत्युदंड स्वीकार करते हैं और अंदर कक्ष में चले जाते हैं। कक्ष में जाते ही लक्ष्मण कालदेव को उनके असली रूप में देख लेते हैं। फिर कालदेव और दुर्वासा ऋषि चले जाते हैं। श्री राम, लक्ष्मण लक्ष्मण ये तुमने क्या किया? फिर श्री राम, ऋषि वशिष्ठ, लक्ष्मण और हनुमान जी सभा में बैठते हैं। हनुमान जी और लक्ष्मण खड़े हैं, श्री राम और ऋषि वशिष्ठ बैठे हुए हैं। श्री राम, मैं लक्ष्मण को मृत्युदंड नहीं देना चाहता। ऋषि वशिष्ठ, लक्ष्मण का परित्याग कर दो, इसे वेदों में मृत्युदंड के समान माना गया है। श्री राम, लक्ष्मण मैं तुम्हारा परित्याग करता हूँ। लक्ष्मण महल से निकल के सरयू नदी में चले जाते हैं। सरयू नदी के अंदर खड़े होकर सांस रोककर क्षीर सागर में चले जाते हैं और अपने असली रूप शेषनाग में चले जाते हैं, क्योंकि शेषनाग ने लक्ष्मण के रूप में जन्म लिया था। उधर हनुमान जी मुद्रिका खोजते खोजते पाताल पहुँच जाते हैं। हनुमान जी पाताल वासियों से, यहाँ कोई मुद्रिका आई है क्या? पा, पातालवासी, जी हाँ आई है। हनुमान जी, मुझे अपने प्रभु श्री राम की मुद्रिका चाहिए। पाताल निवासी, चलिए अंदर चलकर देख लीजिए। अंदर जाकर हनुमान जी को मुद्रिकाओं का ढेर मिलता है। उन मुद्रिकाओं में श्री राम की मुद्रिका खोजना आरंभ करते हैं। अयोध्या में श्री राम जी अपने राम रूप के लीला को महाप्रस्थान से खत्म करने की तैयारी करते हैं। श्री राम ऋषि वशिष्ठ के पास जाते हैं। श्री राम, ऋषिवर मैं महाप्रस्थान कर रहा हूँ। तभी नगरवासी वहाँ आते हैं। नगरवासी, श्री राम हम भी आपके साथ प्रस्थान करना चाहते हैं, हमें अपने साथ ले चलिए। ऋषि वशिष्ठ, ये तुम्हारे भक्त हैं, इन्हें भी अपने साथ ले जाओ। श्री राम, जैसी आपकी आज्ञा। श्री राम, भरत और शत्रुघ्न स्वयं सफेद वस्त्र पहनकर महाप्रस्थान के लिए सरयू नदी की तरफ चल पड़ते हैं। उनके पीछे पीछे सुग्रीव, जामवंत, निषादराज, विभीषण और नगरवासी भी चल पड़ते हैं। सब सरयू नदी के तट पर पहुँच जाते हैं। श्री राम सरयू नदी पे प्रवेश करते हैं। प्रवेश करते ही श्री राम डुबकी लगाते हैं और अपने विष्णु रूप में आते हैं। फिर भरत प्रवेश करते हैं और वो अपने शंख रूप में विष्णु भगवान के हाथ में चले जाते हैं। शत्रुघ्न प्रवेश करते हैं वो अपने सुदर्शन चक्र रूप में आके विष्णु जी के हाथ में चले जाते हैं। भरत विष्णु जी के शंख पंचजन्य शंख ने भरत के रूप में जन्म लिया था और सुदर्शन चक्र ने शत्रुघ्न के रूप में जन्म लिया था। मतलब राम जी के रूप में भगवान विष्णु आए थे, भरत के रूप में पंचजन्य शंख आए थे, लक्ष्मण के रूप में शेषनाग आए थे और शत्रुघ्न के रूप में सुदर्शन चक्र आए थे। हनुमान जी सारी मुद्रिका देखते हैं और उनको सभी मुद्रिका में श्री राम दिखाई देते हैं। यह देखकर हनुमान जी को समझ आता है, हनुमान जी मन में, प्रभु श्री राम कण कण में बसते हैं, मुझे अब यहाँ से चलना चाहिए। हनुमान जी पाताल से निकल के सरयू नदी पर पहुँचते हैं। विष्णु जी, हनुमान और विभीषण कलयुग के अंत तक रुकेंगे। जामवंत भगवान लंका युद्ध में मेरा पसीना नहीं छूटा था, यानी मैं युद्ध नहीं कर पाया था। विष्णु जी, मैं द्वापर युग में अवतार लेकर आऊँगा, तब मैं आपके पसीने छुड़ा दूंगा, आपसे युद्ध करूंगा। ब्रह्मदेव आते हैं विष्णु जी ब्रह्म ब्रह्मा जी से, ये सब स्नेह और भक्तिवश मेरे पीछे आए हैं, मैं इन्हें ऐसे छोड़कर अपने लोक नहीं जा सकता, आप इनको उत्तम लोक प्रदान करें। ब्रह्मा जी जो भगवान के अंश हुए हैं वे उन्हीं भगवान में विलीन हो जाएंगे। जो इस सरयू नदी में राम नाम लेके देह त्यागेंगे वो मेरे ब्रह्मलोक के पास संतानक लोक में जाएंगे। यह सुनते ही सुग्रीव, निषाद राज और सु, सुमंत ने सरयू नदी में देह त्यागा, अपने लोक गए। बाकी लोग ने श्री राम का नाम लेकर सरयू नदी में देह त्यागा, वो संतानक लोक में गए। उनके भक्त देह त्याग के संतान लोग चले जाते हैं। विष्णु जी और ब्रह्मा जी अपने लोक चले जाते हैं। विष्णु जी अपने क्षीर सागर वैकुंठ धाम में शेषनाग शैया पर लेटे हुए अपने हाथों में पंचजन्य शंख, सुदर्शन चक्र, पद्म मतलब कमल, गदा लिए हुए हैं और माता लक्ष्मी उनके पैरों के पास बैठी हैं। जय श्री राम। सियावर रामचंद्र की जय, पवन पुत्र हनुमान की जय।